हर किसी रिक्रूटमेंट एग्जाम के लिए कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, जिस क्राइटेरिया को पूर्ण करने वाला व्यक्ति ही उस परीक्षा में सम्मिलित हो सकता है। ऐसे ही प्राथमिक और जूनियर हाई स्कूल में शिक्षक बनने के लिए teacher eligibility test प्रथम और द्वितीय पास होना आवश्यक होता है। आज इसी परीक्षा से संबंधित प्रमाण पत्र की वैधता अवधि के संबंध में विद्यालयी शिक्षा परिषद द्वारा जारी नोटिफिकेशन को डिटेल में समझेंगे, जिसके लिए वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें। हेलो एवरीवन, मैं हेमंत मेहरा और आप देख रहे हैं लीगल गुरु। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन ऑल में प्रेस कर दें। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि प्राथमिक और जूनियर हाई स्कूल में शिक्षक बनने के लिए टीईटी प्रथम और द्वितीय की परीक्षा में पास होना आवश्यक है। उत्तराखंड में वर्ष 2011 से टीईटी प्रथम और द्वितीय की परीक्षा शुरू हुई थी। प्रदेश में अब तक 9 बार टीईटी प्रथम और द्वितीय की परीक्षा हो चुकी है। बोर्ड आगामी 26 नवंबर 2021 को 10वीं बार utet प्रथम और द्वितीय की परीक्षा कराएगा। उत्तराखंड विद्यालयी शिक्षा परिषद रामनगर की ओर से आयोजित होने वाली टीईटी प्रथम और द्वितीय के प्रमाण पत्र की वैधता अवधि अभी तक 7 वर्ष होती थी। केंद्र सरकार ने केंद्रीय अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी ctet के साथ ही राज्यों में होने वाले टीईटी परीक्षा के प्रमाण पत्रों को भी आजीवन वैध कराने का आदेश दिया था। राज्य सरकार के निर्देशों के क्रम में उत्तराखंड विद्यालयी शिक्षा परिषद रामनगर ने 28 जून 2021 से अपने यहां से टीईटी परीक्षा पास लोगों के प्रमाण पत्रों की वैधता आजीवन करने का आदेश जारी कर दिया है। इसी क्रम में बोर्ड ने दिनांक 2 July 2021 को प्रमाण पत्र की वैधता अवधि सूचना का नोटिफिकेशन अलग से जारी कर दिया है। इसके अनुसार यह वैधता अवधि पूर्वगामी होगी, जो 11 फरवरी 2011 से लागू मानी जाएगी। utet प्रमाण पत्र धारक भी बोर्ड में आवेदन कर कागजों पर आजीवन वैधता की मुहर लगवा सकते हैं। उत्तराखंड में करीब 70,000 से अधिक utet प्रमाण धारक हैं। इनमें कई अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनके प्रमाण पत्र की वैधता इस शासनादेश के जारी होने से पहले ही समाप्त हो चुकी है। उन utet प्रमाण पत्र धारकों के मन में यह सवाल है कि उनके प्रमाण पत्र की वैधता आजीवन कैसे मानी जाएगी। ऐसे में उत्तराखंड विद्यालयी शिक्षा परिषद इन utet धारकों के प्रमाण पत्र पर आजीवन वैधता की मुहर लगा रहा है। अगर आपके प्रमाण पत्र की वैधता भी समाप्त हो गई है तो आप बोर्ड कार्यालय में जाकर अपने प्रमाण पत्र में आजीवन वैधता की मोहर लगा सकते हो।
अगर आप यह मोहर नहीं भी लगाते हो तो भी आपके प्रमाण पत्र की वैधता आजीवन ही रहेगी। यह वैधता 2011 से 2020 तक के सभी प्रमाण पत्रों में लागू होगी। Notification दिनांक 2nd July 2021 के अनुसार अब आप अपने utet प्रथम के प्रमाण पत्र के पृष्ठ भाग में अंकित महत्वपूर्ण सूचना के बिंदु 6 व वर्ष 2011 में बिंदु संख्या 4 और टीईटी द्वितीय के प्रमाण पत्र के पृष्ठ भाग में अंकित महत्वपूर्ण सूचना के बिंदु नंबर 6 में उल्लिखित प्रस्तर को इस प्रकार पढ़ेंगे। उत्तराखंड अध्यापक पात्रता परीक्षा में कोई भी अभ्यर्थी एक या एक से अधिक बार बैठ सकता है। इसके अतिरिक्त उत्तीर्ण अभ्यर्थी अपने अंक सुधारने हेतु आगामी अध्यापक पात्रता परीक्षा में पुनः सम्मिलित हो सकता है। उत्तराखंड अध्यापक पात्रता परीक्षा प्रमाण पत्र की वैधता अवधि आजीवन होगी। अगर आपने अपने utet प्रमाण पत्र की वैधता समाप्ति के समय कोई टीचर रिक्रूटमेंट की परीक्षा का फॉर्म भरा था और वो फॉर्म 28 जून 2021 तक परीक्षा बोर्ड ने रिजेक्ट नहीं किया था तो परीक्षा बोर्ड अब आपका परीक्षा फॉर्म इस कारण से रिजेक्ट नहीं कर सकता है कि आपका utet प्रमाण पत्र फॉर्म भरते समय वैध नहीं था, यानी आपका 2011 का utet का प्रमाण पत्र पूर्णकालिक वैध रहेगा। तो 2nd July 2021 के Notification की कॉपी का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड करके अपने पास इसकी कॉपी रख सकते हैं जो भविष्य में आपके काम आएगी। उम्मीद करता हूं ये जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। तो दोस्तों मेरी वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर, बेल आइकन ऑल में प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का Notification आपको समय से मिल सके। और इस जानकारी को सभी तक पहुंचाने के लिए वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और नई जानकारी के साथ। वीडियो को अंत तक देखने के लिए thank you.